गड़ौली गांव के युवक की दिल्ली में हुई मार्ग दुर्घटना में मौत के बाद परिजनों में मचा कोहराम। देवगांव कोतवाली क्षेत्र के गड़ौली गांव के युवक 40 वर्षीय राजू पुत्र सुखराम की आज प्रातः साढ़े आठ बजे दिल्ली में हुई एक मार्ग दुर्घटना में मौत की खबर के बाद परिजनों में पूरी तरह कोहराम मचा हुआ है और परिजनों का रो रो कर बुरा हाल हो गया है। परिजनों के अनुसार 40 वर्षीय राजू दिल्ली के बवाना में रहकर मोजा बनाने वाली कंपनी में काम करता था। आज प्रातः साढ़े आठ बजे के करीब कंपनी के मालिक की स्कूटी लेकर वो किसी कार्यवश जा रहा था कि दुर्घटना में गंभीर रूप से घायल हो गया। लोग उसे आनन फानन लेकर अस्पताल पहुंचे, जहां चिकित्सक ने मृत घोषित कर दिया। सूचना मिलने के बाद पत्नी उमा देवी समेत परिवार में चीख पुकार मच गई और सभी का रो रो कर बुरा हाल हो गया है और गांव में शोक की लहर देखी जा रही है। मृतक राजू चार भाइयों में सबसे छोटा था। उसकी संतानों में पुत्र शशि, अमित, शिवम तथा एक पुत्री साक्षी हैं।
हम्म तड़को ना बस।
कहाँ परल रे मैया कहाँ सबके बियाहवा में हम आई रे रनिया कहाँ
हम्म
चल सही है।
कम से कम कहना एक मिनट का कम से कम।
हाँ तो ये बारह ले लेना थोड़ा से।
और कम से कम अभी सत्ताईस सेकेंड अट्ठाईस सेकेंड बा।
चल यार ले ले हल्का सा। पंद्रह।
चेवार पश्चिम गांव में सर्पदंश से 40 वर्षीय महिला की इलाज के दौरान मौत, मचा हड़कंप। लालगंज तहसील क्षेत्र के चेवार पश्चिम गांव की 40 वर्ष की सरिता वर्मा पत्नी विनोद कुमार वर्मा को मंगलवार की रात में सोते समय लगभग 12 बजे सर्प ने दंश मार दिया। सर्पदंश के बाद महिला के परिजनों को बताने के बाद परिजन दो तीन घंटे चूहा काटने के शक में घर पर ही रह गए। लगभग ढाई बजे रात में हालत बिगड़ने पर परिजनों द्वारा उन्हें ऑटो रिक्शा से सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र लालगंज लेकर जाया गया, जहां सरिता को चिंताजनक हालत को देखते हुए डॉक्टरों ने जौनपुर के लिए रेफर कर दिया। लेकिन जौनपुर अस्पताल पहुंचने से पहले ही सरिता की मौत हो गई। पुनः परिजनों द्वारा उन्हें वाराणसी ले जाया गया, जहां प्राइवेट चिकित्सक ने मृतका को देखने से इनकार कर दिया। इसके उपरांत परिजन मृतका के शव को लेकर घर चले आए। ग्रामीणों द्वारा सर्पदंश की सूचना तहसीलदार लालगंज शैलेंद्र कुमार सिंह को देने के साथ संबंधित लेखपाल अश्विनी कुमार सिंह को दी गई। इसके बाद तहसीलदार द्वारा लेखपाल के माध्यम से बताया गया कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद मृतका के परिजनों को सरकारी लाभ मिल सकता है। समाचार लिखे जाने तक परिजनों द्वारा पोस्टमार्टम के लिए विचार विमर्श किया जा रहा था। मृतका सरिता के पति फरीदाबाद में नौकरी करते थे, इस समय घर पर ही हैं। मृतका के दो पुत्र और एक पुत्री हैं और परिजनों में पूरी तरह हड़कंप मचा हुआ है।